हलो मैं हूँ शाली नी उब्लीकर और मेरी चनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है जैसे कि मैंने आप लोग को वादा किया था फिफ्ट टैनल की बच्चों के लिए मैं कम्पुटर के बुग सर्च कर रहे हूँ मुझे बुग मिल भी गया और मैंने फर्स्ट लेसन जो है आप लोग के लिए एक्स्प्रेंड करके अप्लोड कर भी दिया है तो आज मैं आप लोग को एक्स्प्रेंड करने वाली हूँ इस लेसन का जो एक्सरसाइस था answer the following question तो इसके लिए आज मैं आई हूँ आप लोग के पास लेकिन यह सौल करने के पहले अगर आपने लेसन का explanation नहीं देखा है तो प्लीज सबसे पहले वह ही देखिएगा फिर उसके बाद ही question and answer सौल किजे इसके आलाव भी मैंने बहुत सारे lessons निबन लेखन, पत्र लेखन, कहानी लेखन बहुत सारे वीडियोस मैंने अप्लोड किये हुए है अगर आपने नहीं देखे है तो प्लीज देखिएगा फर्स स्टैंडर से लेके एससे सके प्रचुन के लिए बहुत सारे वीडियोस है आप लोग आपके स्टैंडर के हिसाब से प्लेइलिस्ट में जाएए और वीडियोस देखिए तो चलिए फिर अभी देखते हैं एक्ससाइज इसमें क्या है 1. Answer the following questions What is the desktop? Desktop is the primary screen of Windows 7 which appears when your computer completes the boot up process it includes desktop, background, icons and the task bar 2. Name the two types of computer memory 1. RAM stands for random access memory ROM stands for read only memory 2. Match the following A और B दिया है यहाँ पर Windows का आता है operating system Task bar का आता है Add the button of the desktop Start button आता है left hand corner of the task bar And mouse input device Okay 3. Fill in the blanks 1. The CPU is the brain of the computer यह CPU पुरा capital में आएगा जिस बच्ची ने भी लिखा है यह गलत लिखा हुआ है CPU capital में आएगा Is the brain of the computer The monitor looks like a television screen 3. The icon Represents a program and applications तो इतना ही है इसका exercise उसके आगे है practicals जो आप लोग को school में कराया जाएगा practicals में आपका जो practical period होगा उसमें ठीक है चलो फिर इतना ही था आपका आज का वीडियो तो आपने subscribe करके bell का icon tap करी दिया होगा तो उसके लिए thank you very much अगर नहीं किया है तो अभी कर दीजेगा ताकि जो मेरी live stream आएंगे उसका notification आप लोगों को subscribe करके bell का icon tap करने के बाद ही मिलेगा और जो हिंदी और मराटी के specially मैं आप लोगों के लिए upload करने जा रही हूँ live stream में क्योंकि आपके अगर कोई doubts होंगे तो आप लोग clear कर सकते है ठीक है तो like कीजे परे वीडियो को और forward कीजे अपने दोस्तों को और relatives को ताकि उनका भी फाइदा हो ठीक है और तो फिर stay home stay safe all the best and bye bye